हेलो फ्रेंड्स, आज हम वही बनाने जा रहे हैं पास्ता pizza sauce, जिसको कि आप मार्केट से खरीद कर लाते हैं और जो बहुत महंगी होती है, लेकिन आज हम इसको घर पर बनाएंगे। तो सॉस बनाने के लिए हमने लिए हैं 8 से 10 कलियाँ लहसुन की और इसको बारीक चॉप कर लिया है, और साथ ही लिए हैं 2 लाल टमाटर जिसको कि मिक्सी में हमने पीस लिया है। अब पैन को गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे बटर, साथ ही इसमें डाल देंगे लहसुन। दोनों को थोड़ा सा भूनेंगे। अभी फ्लेम को थोड़ा स्लो ही रखना है। अब इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच Oregano, 1 चम्मच चिली फ्लेक्स, इसको भी भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे टमाटर प्यूरी, 2 चुटकी डालेंगे नमक, 1 चम्मच डालेंगे चीनी और 1/4 चम्मच डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। सबको मिक्स कर लेंगे और 2 मिनट इसको लिड लगाकर पका लेंगे। चेक करते हैं तो बन गई ना हमारी बढ़िया सी pizza sauce. फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जब सॉस ठंडी हो जाएगी तब इसको हम जार में भरकर रख लेंगे। आप इसको सैंडविच की ब्रेड पर या पिज़्ज़ा पर किसी पे भी लगा के खा सकते हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे कि इतनी प्यारी इसमें से खुशबू आ रही है और देखने में भी कितनी बढ़िया बनी है। तो आप लोगों को रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन दबाएं। Thank you.